कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है आप सब लोग खुश हैं, तंदुरुस्त हैं और स्वस्थ होंगे। तो आज हम बात करने जा रहे हैं कि लाइफ विदाउट चिल्ड्रन कैसी होती है। तो आपको पता ही है, हम lgbt कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। मैं हूँ, मेरी शादी हो चुकी है। आ, अब क्या, शादी हो गई, घर ले लिया, अब बच्चे होने चाहिए। आ, क्या बच्चों के बिना लाइफ बेहतर है? सबसे पहले तो इस बात पे आते हैं कि आजकल, सॉरी मैं काम भी साथ में कर रहा हूँ <laughs> और ये बातें भी कर रहा हूँ। एनीवे, तो आप में से कितने lgbt होंगे जिनके पेरेंट्स भी उनको कहते होंगे कि आ, बेटा अकेले कब तक रहेगा, शादी कर ले, बच्चे हो जाएंगे तो तेरा संसार बन जाएगा और तेरा फ्यूचर जो है वो सिक्योर हो जाएगा। तो सबसे पहले तो बच्चों की ज़रूरत क्यों पड़ती है? लाइक जब आप सोचते हो कि मुझे बच्चा चाहिए तो एक आपके अंदर एक पितृ भावना, एक माता वाली भावना तो आती ही है, you know, ममता जो है जागती है, वो केयरिंग इंस्टिंक्ट जो होती है वो हम एनिमल्स ही है ना एक्चुअली में, तो, तो हम लोगों के अंदर वो केयरिंग इंस्टिंक्ट तो है ही कि यार काश कोई छोटा बच्चा हो। मुझे बच्चे एक्चुअली बहुत प्यारे लगते हैं, एक्सट्रीमली, मैं पागल हो जाता हूँ। इवन अभी भी, मतलब मैं यहाँ canada के अंदर भी जैसे ट्रेनों व्रेनों में लोगों के बच्चे होते हैं तो मैं ऐसे थोड़ा थोड़ा ऐसे छुप छुप के देखता हूँ, क्योंकि ऐसे बच्चों को देखना भी यहाँ पे <laughs> गलत समझते हैं। इतने प्यारी उनकी हरकतें इतनी प्यारी होती है, छोटे छोटे गोल मटोल डॉल जैसे एकदम सुंदर सुंदर क्यूट से होते हैं, उनकी हरकतें भी क्यूट से होती हैं। मैं बस से जा रहा था तो वो एक छोटा बच्चा अपने भाई को आ, बोलता है कैन आई ट्राई, उसके पास एक कोल्ड ड्रिंक ऐसे कुछ होती है तो ऐसे ऐसे पीता है, हम्म, फिर नाइस, फिर वापस can I try, can I try कर करके लिटरली उसने पूरा ही पी लिया। इतनी मतलब क्यूट हरकतें होती हैं उन बच्चों की। आ, मैं अपने भाई के बेटे से भी मिलकर आया था, छोटा सा प्यारा सा, और वेरी क्यूट, दिल एकदम you know आप, आ, आपको बिजी कर देता है, आपकी जो टेंशन होती है लाइफ के अंदर वो सारी आपकी हट जाती है जब बच्चे के साथ उस मोमेंट पे होते हैं। पर ये सब चीज़ें एज एन आउटसाइडर, जिस बच्चे को आप प्यार कर रहे हैं वो अच्छी लगती है, जब आपका खुद का होता है, लाइक मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि लाइक मैं खेलना कूदना पसंद करूंगा, हर छोटी छोटी हरकतें पसंद करूंगा, बट जहाँ रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात आती है मैं वापस बच्चा किसी को दे देना चाहूँगा। मेरे थॉट ऐसे पहले नहीं थे। जब मैं यंग था, I think जब मैं 20 साल का था उससे लेके जब मैं 30 साल का रहा, वो 10 साल के दौरान having a kid was like a priority for me कि बच्चा होना ही चाहिए लाइफ में।
आगे जाके कभी ना कभी बच्चा करूँगा या होगा या something like that, even being L G B T single parent बनूंगा। बट वो ना बेवकूफ़ी थी मेरी। सबसे पहले तो मैं आपको ये बात करना चाहता हूँ कि एज एन lgbt अगर आप बच्चा पैदा करना चाहते हैं तो सरोगेसी वगैरह के थ्रू इंडिया में तो बैन हो गया, होता भी लीगल तो भी 15 से 20 लाख रुपए केवल इंडिया में लगते हैं। और यहाँ canada में और यूएस वगैरह के अंदर आप देखो तो एक एक लाख डॉलर तो मिनिमम है, मिनिमम एक लाख डॉलर यानी करीबन 60 लाख रुपए, ठीक है, वो एक बच्चे के लिए। तो it's like आप पैसा दे के रिस्पॉन्सिबिलिटी सामने से ले रहे हो। मैं 34 का हो गया हूँ, हाँ 34 या थर्टी, 34 ही हूँ शायद। तो 34 इयर्स का होने के बावजूद मैं तो ठीक हूँ, आ, ऐसे मुझे नहीं लगता कि मैं बच्चा अफोर्ड कर सकता हूँ। सबसे पहले तो बच्चों की कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है। आप में से काफ़ी लोग मेरी तरह होंगे या इवन यंग भी होंगे जो सोचते होंगे कि बीइंग Gay हम लोगों की लाइफ ख़राब हो गई है क्योंकि हम लोगों के बच्चे नहीं हो सकते। बट इवन स्ट्रेट लोग भी अब बच्चा नहीं कर पा रहे हैं अफोर्ड। मैं आपको सच बता रहा हूँ, आज ही मेरा एक फ्रेंड है ऑफिस के अंदर, उसको जॉब से निकाल दिया, उसको, उसको जॉब से निकाल दिया, उसके 3 बच्चे हैं। मैं सोचता हूँ, और एक बच्ची तो कॉलेज यूनिवर्सिटी जा रही है, उस पर क्या हेडेक होगी, आप सोच सकते हो क्या हेडेक होगा उसकी लाइफ में। आ, वो बोल रहे 5 साल से मैं इंडिया नहीं गया हूँ क्योंकि हम लोग पांच, पांच लोग हैं फैमिली में, हस्बैंड वाइफ और 3 बच्चे, 5 लोग मिलके इंडिया आना जाना करें तो दस दस पंद्रह हज़ार डॉलर लग जाएंगे, तो वो तो पॉसिबल ही नहीं। पुराना ज़माना अलग था, जहाँ पे पहले आपके बच्चे होते थे तो आपके पेरेंट्स वगैरह उसको संभाल लेते थे, पेरेंट्स नहीं तो मासी वगैरह संभाल लेती थी, कोई नहीं तो बच्चा खुद ही पल जाता था कि चलो आसपास घूमता रहा, भटक रहा है, कोई बोलता नहीं था, बच्चा कहेंगे बाहर सुबह चल जाता था खेलने, शाम को आ जाता था। यहाँ पे तो अब लॉ हो गए हैं, लीगल है कि आपका आ, कुछ तेरह चौ बारह तेरह साल के तक के बच्चे को आप अकेला नहीं छोड़ सकते कहीं पर, आपको कोई ना कोई बेबी सीटर रखना ही पड़ेगा। और इंडिया में भी अब यही है कि ठीक है लॉफुली तो ऐसे कुछ नहीं है कि बच्चे को रखना चाहिए किसी के साथ, बट, uh, इंडिया के अंदर भी अगर आप देखें तो बच्चे को अब आप बाहर नहीं छोड़ सकते, एक्सीडेंट होने का इतना चांस है, बीमारी लगने के चांस है, किडनैपिंग के चांस है, तो भाई बच्चा तो अफोर्ड नहीं हो सकता। पर let's assume कि मैंने बच्चा करा होता, या इवन ले लो किसी स्ट्रेट बच्चे ने, बंदे ने किया होता, हस्बैंड वाइफ या हस्बैंड हस्बैंड और उनका एक बच्चा, राइट, कौन संभालेगा बच्चे को? अब आप बोलोगे पेरेंट्स को बुला लो। अब पेरेंट्स को एक तो वो पीआर वगैरह लगना ऑलमोस्ट मुश्किल से हो गया बहुत। सुपर visa वगैरह में आप लाओगे या visa में लाओगे, विजिटर visa में, उसमें उन लोगों का मेडिकल इंश्योरेंस आपको लेना पड़ेगा जितने टाइम के लिए पेरेंट्स रहेंगे। परमानेंट सॉल्यूशन तो है नहीं।
दोनों में से एक को जॉब छोड़नी पड़ेगी। अगर सिर्फ एक बंदा यहाँ पे काम करे canada के अंदर तो मुमकिन नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है कि सर्वाइव कर पाए। तो इसलिए जनरली हस्बैंड वाइफ दोनों काम करते हैं, हस्बैंड दोनों काम करेंगे। अब दोनों काम करेंगे, चलो घर गृहस्थी बस, बस जाए, तो अगर एक बंदा साढ़े तीन हज़ार डॉलर कमा रहा है मान लीजिए, तो लिटरली यहाँ पे तो पंद्रह सौ से दो हज़ार डॉलर बच्चों के लग जाते हैं डे केयर वगैरह में अगर आप डालते हो तो। ठीक है, कहने को तो स्कूल फ्री है, प्लस गवर्नमेंट जो है वो हर महीने बच्चों के लिए कुछ पैसे भी देती है, बट वो सारों का बेनिफिट ना वो लोग कर पा रहे हैं जिनके दादा दादी या पेरेंट्स साथ में काफ़ी सालों से रह रहे हैं और यहीं पे बस चुके हैं, यहाँ पे घर ले चुका है, ले चुके हैं। पहले घर इतने महंगे नहीं थे, अब घर बहुत महंगे हो गए हैं। तो एक तो वो चीज़ हो गई कि पालेगा कौन, राइट, सॉरी, बच्चे पालेगा कौन, खर्चा कौन उठाएगा। और तीसरी चीज़ जो मैंने नोट करी कि बच्चा लाइक वो क्यूट हरकतें करने के लिए तो सही है, आपकी ममता जाग रही है वगैरह वो सब सही है, बट आजकल बीमारियां बहुत ज़्यादा हैं। कोविड वगैरह आप देख लीजिए, या सर्दी ज़ुकाम भी हो जाती है बच्चे को। आ, आजकल एक दूसरा वो भी है, क्या बोलते हैं, बच्चे को वो प्रॉब्लम नहीं होती, कौन सा होता है, उससे मेरे को बड़ा वो घबराहट होती है, जिनके दिमागी रूप से बच्चे जो हैं वो कमज़ोर होते हैं, ऑटिज़म। ऑटिज़म बहुत कॉमन है। अब ऑटिस्टिक अगर बच्चा हो तो आपको हमेशा उसका सहारा तो देना ही पड़ेगा, तो दुख तो होता ही है ना। अगर आप गोद लेते हो किसी बच्चे को तो चलो ठीक है, बट आप खुद से एक जीवन को अपने लाइफ यहाँ पे लाए हो दुनिया के अंदर, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो है ही। इवन गोद लेने में भी responsibility, what I am trying to say कि आप अपने बच्चे को कभी इस हालत में नहीं देख पाएंगे कि अगर उसकी हालत ख़राब है, दिमागी हालत ख़राब है। और आजकल खुद की दिमाग, दिमागी हालत कहाँ ठीक रहती है, हम लोगों की खुद की हालत ही देखिए, टाइम कहाँ पर है। मैं लिटरली बोला, मैं नहाया नहीं हूँ सुबह से अभी तक, ठीक है, दिन का टाइम हो गया, नहाया नहीं हूँ, डायरेक्टली जॉब करने बैठ जाते हैं, शाम को थके हारे होते हैं तो नहा लिया तो नहा लिया, नहीं तो सो गए ऐसे ही। घूमने फिरने का टाइम नहीं है ना पैसा है, तो बच्चे का पैसा कहाँ से आएगा संभालने का। बच्चे का एक तो पैसा नहीं होगा संभालने के लिए, ना बच्चे को संभालने के लिए कोई बंदा है जो उसको संभाल सके। उन लोगों के लिए ठीक है। अभी मैंने देखा आदित्य और वो जो है ना lgbt कपल हैं जो यूएस वाले, वो अमित आदित्य, उनका बेबी होने वाला है। बट आप ये देखिए उनकी पेरेंट्स वहीं पर हैं, अमित के, आ, हाँ अमित के पेरेंट्स वहीं पर हैं, बहनें भी हैं, प्लस वो, वो तो वहीं पैदा हुआ है शायद, वो तो सालों से वहीं रह रहा है। तो they have a house, they have a lot of money, they have parents to take care of the child, so it's a very natural next step. But मैं जहाँ बात कर रहा हूँ सिर्फ मिडिल क्लास लोगों की बात कर रहा हूँ, और मैं लिटरली बता रहा हूँ ये सिर्फ lgbt लोगों के लिए, स्ट्रेट लोगों के लिए भी है कि बच्चे करना एक बहुत डिफिकल्ट चीज़ हो गई है।
बच्चे, हम लोगों के लिए तो बच्चे करना ही पॉसिबल नहीं है, हो भी गए कहीं से सरोगेसी से तो पालना पॉसिबल नहीं है, उतना खर्चा देना पॉसिबल नहीं है। अब बात करते हैं दूसरी चीज़ की, बच्चों की बिगड़ने के आसार बहुत हैं आजकल। आजकल लिटरली आप खुद को भी आपको कंट्रोल करना पड़ता है कि यहाँ पे इतनी सारी चीज़ें हैं, खाना पीना, डायबिटीज़ हो जाती है, शुगर वगैरह खाते हैं इतना, एक्सरसाइज नहीं करते हम लोग, पब्स हैं, क्लब्स हैं, ड्रिंक्स, ड्रग्स, बहुत नशा इतना सारा है, स्ट्रेस इतना ज़्यादा है। अब बच्चों की पढ़ाई, मैं तो आप में से कितने लोग होंगे जो बोलेंगे भाई मैं मैं अपने स्कूल टाइम में वापस जाना चाहता हूँ, बड़े अच्छे दिन थे। मैं तो बोलूँगा भाई मैं तो नहीं जाना चाहता, मुझसे नहीं होता होमवर्क होमवर्क का स्ट्रेस और हर हमें परीक्षा देते रहने का स्ट्रेस, मैं तो वही नहीं सहन कर सकता। आ, मेरा तो टाइम अच्छा नहीं बीता बचपन का, तो स्कूल का, तो मैं नहीं चाहूँगा कि वापस वही वाला टाइम स्कूल का हमारे बच्चे बिताएं। और आजकल बच्चों में बुलिंग बहुत ज़्यादा है, चिढ़ाना एक दूसरे को, प्लस बच्चे आपस में कंपेयर बहुत करते हैं एक दूसरे को लिटरली। तो अब बच्चे भी बोलते हैं भाई हमें मोबाइल दो, हमें आईपैड दो, आईफोन दो। हमारे पास तो यार खुद का ही आईफोन नहीं, हम कहाँ से लेके देंगे बच्चों को आईफोन। लिटरली मेरे पास गूगल पिक्सल है। तो वही चीज़ है कि, और फ्यूचर को भी देखो तो अच्छा, अब दूसरा तो जो तथ्य लोग बोलते हैं कि बच्चे करो ताकि बच्चे फ्यूचर में हमारे बुढ़ापे का सहारा बनेंगे, भाई कोई सहारा नहीं बनता, ठीक है ना। मैं अपने पेरेंट्स का सहारा हूँ, मेरे पेरेंट्स इंडिया बैठे हैं, मैं यहाँ बैठा हूँ, मेरा भाई उनको बुलाता है अपने बेबी को संभालने के लिए, बच्चे बाद में बेबी बड़ा हो जाएगा तो जरूरत नहीं होगी, फिर पता नहीं कैसा बिहेव कर रहे हैं, राइट। तो we don't know, कोई कोई सहारा नहीं बनता। मैं खुद नहीं बना हूँ, मैं खुद बोल रहा हूँ I am a selfish son, मैं नहीं हूँ सहारा। क्यों बनूँ मैं सहारा? क्योंकि मुझे पैदा किया हुआ है। अब वो हमें पसंद ही नहीं करते ना, हम ना हम उनका उस बिहेवियर को पसंद करते हैं कि वो हमेशा खूबसूरत तरीके से रहें। कोई सहारा नहीं बनता। और canada के अंदर तो कोई नहीं बनता, वो लिटरली बोल देते हैं ओल्ड एज होम है खुला हुआ, यहाँ पे है भी अच्छे एक्चुअली ओल्ड एज होम, अब वहाँ जाओ। और पेरेंट्स भी बोलते हैं भाई हमें नहीं रहना बच्चों के साथ, हमें अलग रहना है अपना आराम से। तो सहारा कोई नहीं बनता। और अगर बच्चा अच्छा भी हो, लाइक मैं ऐसी मजाक कर रहा हूँ कि मैं सेल्फिश सन हूँ, मैं अच्छा हूँ, मैं चाहता हूँ मेरे पेरेंट्स की मैं हेल्प करूँ, वो यहाँ पर आए, मैं उनकी सेवा करूँ, वो आना ही नहीं चाहते, मिलना ही नहीं चाहते, मेरी शक्ल ही देखना नहीं चाहते, वो बात अलग है। बट अगर मान लो हम लोगों के टर्म्स अच्छे भी होते मेरे मेरे पेरेंट्स के, और हम लोग साथ रहते, साथ रहना भी चाहते, तो कैसे रह पाते? अब टोरंटो, न्यू दिल्ली, बॉम्बे, इन सब जगहों पे तो लिटरली आप जानते ही बैंगलोर, इन सब में पेरेंट्स के साथ तो कोई रहता नहीं। जो लोग बाहर से आते हैं शहरों से, वो अकेले रहते हैं उन सब जगहों पर, और पेरेंट्स उनके गांव या कहीं और रहते हैं। अब पेरेंट्स को कुछ हो भी जाए तो कहाँ बंदा कुछ दिन के लिए आ जाएगा साल में, त्यौहार मनाने आ गया, बस उतना ही कर पाता है। साथ तो रख ही नहीं सकते, इतना महंगी, इतनी महंगी सिटीज़ हो चुकी हैं अब, तो साथ तो वैसे ही नहीं रहते लोग। तो अच्छे टर्म्स हो तो भी बुढ़ापे में बच्चे अब अपनी जॉब्स वगैरह के कारण उनका साथ नहीं दे पाते, उनके जॉब के लिए टाइम देना पड़ता है, अपने खुद के फैमिली को टाइम देना पड़ता है। तो टाइम तो भाई नहीं है बच्चों के लिए।
तो यही एक चीज़ बात हो गई कि आप बच्चों, बच्चे आपका बुढ़ापे में साथ नहीं देंगे। बच्चा पालना, बच्चा पैदा करना भी बहुत डिफ़िकल्ट, पालना भी बहुत डिफ़िकल्ट। अब पांच, चौथी बात आ जाती है कि कॉलेज की फ़ीस। आपको पता है नर्सरी वगैरह की कितनी फ़ीस है आजकल? एक एक लाख रुपए लगते हैं नर्सरी के इंडिया के अंदर ही। उसके ऊपर भी छः छः महीने एक एक साल पहले लोग बुकिंग करते हैं नर्सरी की, फर्स्ट क्लास की, सेकंड क्लास की, थर्ड क्लास की। मेरा फ्रेंड बता रहा था कि उसके बच्ची को नर्सरी में डाला है और वो ऑलमोस्ट हर हफ्ते दूसरे हफ्ते में आज प्रिंसेस डे है तो आज सारी सारे बच्चे अपनी प्रिंसेस की ड्रेस पहन कर आएंगे। अब प्रिंसेस की ड्रेस भी चार सौ पाँच सौ रुपए की आती है, ठीक है। उसका एक दिन केक डे बनाया कि सारे बच्चे अपने घर से होममेड केक लाएंगे। भाई सबको पता है बच्चे खुद तो केक बनाएंगे नहीं, उनके पेरेंट्स ही बनाएंगे। अब कहाँ टाइम है उन, उनके इतने सारे दिनों को बनाने का, ठीक है। तो वो तो नहीं हो सकता। इतना सारा एफर्ट डालना, इतना सारा पैसा डालना, बच्चे को पाल पोस के बड़ा करना, और वो भी इसीलिए कि बाद में बाकी बच्चे हम लोगों को ही गालियां दे कि भाई हमें ठीक से नहीं पाला पोसा। <laughs> और, और मैं lgbt लोगों के लिए तो यही कहना चाहूँगा कि आप लोग सोच भी रहे हो कि आगे बच्चा हो वगैरह, तो वही है कि मतलब बच्चा कैसा निकले, who knows. कितने सारी जगहों पे तो बच्चों ने अपने पेरेंट्स को कहा हुआ है कि हमें lgbt परिवार में पैदा करके आपने गलत कर दिया, क्योंकि हम लोगों की परवरिश वैसी नहीं हुई, हमें हमेशा अपने पेरेंट्स की आ, कमी महसूस हुई, फादर और मदर दोनों होने चाहिए। इवन सरोगेसी के अंदर भी कितने सारे बच्चे हैं जो बड़े होने के बाद जाके अपने पेरेंट्स को ढूंढते हैं कि भाई हमारा बायोलॉजिकल फादर कौन है, बायोलॉजिकल मदर कहाँ कौन है, और पूरे टाइम उनका भी बेचारों का इतना एंजाइटी और स्ट्रेस में टाइम बीतता है। तो lgbt को तो करना ही नहीं चाहिए बच्चे, करना चाहिए अगर क्लैरिटी हो, मेंटल स्ट्रेस स्टेट अच्छी हो, पेरेंट्स का सपोर्ट हो वगैरह हो तो अच्छी बात है। स्ट्रेट लोगों को भी अब नहीं करना चाहिए। अगर दोनों हस्बैंड वाइफ कमाने वाले हैं, एजुकेटेड हैं तो नहीं करना चाहिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। बच्चे होने ही नहीं चाहिए लिटरली। हम लोग की पुराने ज़माने में ना ऐसी कहावत होती थी, मेरे एक जैनी फ्रेंड थे, उन्होंने कहा था कि जब मैं माँ बनी एंड तो मेरी माँ ने कहा कि आज तूने मेरा कर्ज जो था वो पूरा कर लिया। लाइक जब हम पैदा होते हैं तो हमारा एक कर्ज होता है अपने पेरेंट्स पे कि उन्होंने हमें पैदा किया है, बट आप जब आपने आप खुद किसी को पैदा करते हैं तो वो कर्ज उतर जाता है, ठीक है। बट वो सब कहावत इसलिए बनी हुई है कि उस समय कम्युनिटीज़ बहुत छोटी छोटी होती थी। सालों पहले अगर आप बात करो तो you know सेनाएं होती थी, उनके लिए लोग चाहिए होते थे हमें लड़ाई करने के लिए, लोगों की ज़रूरत होती थी खेती करने के लिए, तभी लोग दस दस बारह बारह बच्चे करते थे खेती करें, लोग बच्चे मरते भी बहुत थे उस समय। तो that time having a child was considered as a very good thing, as a duty that everybody should follow. अब तो ऐसा हो गया कि इंसान इतना सारा हो गया, इतने सारे लोग हो गए हैं कि जगह ही नहीं बची है धरती पे अब उनके लिए, और बाकी पशु पक्षियों को भी जगह चाहिए ना। तो हम लोग को अपना कार्बन फुटप्रिंट जो है कम करना चाहिए। तो हम लोगों के लिए तो हर इंसान इंसान जो ह्यूमन है उसके लिए यही सही रहेगा कि वो बच्चे ना करे और ह्यूमन पॉपुलेशन कम हो, ताकि हाथी घोड़े ये शेर इन सबको भी जगह मिल पाए, वो भी जानवर हैं, उनको भी चाहिए ये सब जगह। धरती पे उनका भी उतना ही हक है जितना हमारा है। तो मेरे को ये लगता है कि ये एक पुण्य का काम होगा अगर आप बच्चे ना करें, कोई भी बच्चा ना, मैं अब ये मत बोलिए कि मैं lgbt को हेट कर रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ कोई भी इंसान बच्चे ना करे, क्योंकि आप बच्चे कर रहे हो तो आपकी जनरेशन से फुटप्रिंट्स, आपके कार्बन फुटप्रिंट बढ़ रहे हैं। और, और बच्चे आपकी, आप अगर बच्चे करता है, कोई भी बंदा बच्चे करता है तो कहाँ लाएगा बच्चे को? इस दुनिया में, इस दुनिया में जहाँ पे इतना छल कपट, कंपटीशन, जेलसी, एंजाइटी, डिप्रेशन, ये सब है। और, और आपको पता है कि आप बच्चे को सपोर्ट नहीं कर सकते उन सब के, आप एक परफेक्ट बच्चा नहीं बना पाएंगे। आप सोचते हो बच्चा परफेक्ट होगा, गोल मटोल, गोरा चिट्टा, ये वो सारे नहीं होते गोरे चिट्टे, और क्यूट भी नहीं होते हैं ऐसा, वो आपको लग रहा है। अपना बच्चा सबको क्यूट लगता है, बट दूर से वाले की रियलिटी पूछो तो आ, ऐसा नहीं होता। हम ऐसा नहीं है। बस पॉटी सुसु, उनकी इतनी बदबू आती है ना पॉटी सुसु से बच्चों की, आ, प्यारे लगते हैं, खेलना मुझे भी पसंद है, मैं नहीं पॉटी सुसु साफ कर सकता उनकी, बड़ा डिफिकल्ट है। मैं देखता हूँ अपने भाई को, बड़ी मुश्किल से टाइम गुजरता है। आ, तो बस यही मैंने बात करी थी। मेरा मेन मोटिव इस वीडियो को बनाने का ये है कि अगर आपके बच्चे नहीं हैं तो थिंक योरसेल्फ कि आप लकी हैं, रादर देन थिंकिंग कि आप अनलकी हैं और आप ख़राब हैं। बाकी जहाँ बात है हमें मरते समय कंधा कौन देगा, तो आजकल म्यूनसिपैलिटी जो है वो सारे काम कर देती है। बाकी भगवान जानता है कि हमने पुण्य किया है बच्चे ना पैदा करके, तो इस कारण सब ठीक रहेगा। तो आप लोग बताइए कि आप लोग बच्चा करना चाहते हैं और उसके पीछे आपका मेन मोटिव क्या है, क्यों आप दुखी हैं कि आपका, आपके बच्चे नहीं हो सकते या बच्चे नहीं हो रहे हैं या बच्चे नहीं कर रहे हैं, क्यों दुखी हैं आप? कमेंट में लिख के बताइए। और मैं कुछ कमेंट का रिप्लाई वहाँ नहीं करता हूँ, आजकल लाइक वाइक भी नहीं करता हूँ, बट मैं पढ़ता सब हूँ और बाकी लोग भी पढ़ेंगे आपके कमेंट्स। चलिए बाय बाय।